इसराइल पर एक नई मुसीबट तूट पड़ी है इसराइल के साथ वही होने जा रहा है जिसका उसे डर था क्योंकि इरान से एक ऐसी खबर आई जिसने अमेरिका तक को डरा दिया है बहुत डरा दिया है इरान ने एक ऐसा कदम उठाया जिसे लेकर गाजा के युद्ध का फैसला पलट तो इसराइल ऐसे काउंटर करेगा इसराइल को यकीन हो गया है कि इरान ने एटम बंब बना लिया है अब उसके पास खुद को बचाने के लिए यही मिसाइल डिफेंस सिस्टम है ये हैं Israel का Aero Missile Defense System ये हमेशा तभी एक्टिव होता है जब Israel पर Long Range Missile से हमला होता है Aero System ने Israel को यमन से फाइर की गई पैलेस्टिक Missile से बचाया लेकिन क्या ये सिस्टम अब इरान के इधम्भम से बचा पाएगा? क्योंकि एरान को लेकर खबर बहुत हतरनाक है और इसका सबसे बड़ा खत्रा इसरेल को सता रहा है पूरे इसरेल में परवानो भम का साइरन बजने लगा है चाहे वो राजधानी तेल अवीब हो या फिर हाइफ़ या फिर कोई और इसरेली शहर इस वक्त हमास के रॉकेट से ज़ादा खौफ इरान की मिसाइल का है क्योंकि अब उसमें परवानो भम भी फिट हो सकता है अमेरिका दावा कर रहा है कि इरान के पास अब इसरेल तक पहुंचने वाली मिसाइल भी है और उसमें लगाने के लिए एटम भम इरान के पर्माणो ठेकाने को लेकर IAEA यानी अंतराश्विय पर्माणो उर्जा एजनसी की एक बहुत ही सीक्रेट रिपोर्ट ने इसरेल और अमेरिका को बहुत ज्यादा डरा दिया है आये ये कि सीक्रेट रिपोर्ट में दावा किया क्या है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धित यूरेनियम एकठा कर लिया है अब कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इरान इससे 3 एटम भम बना सकता है इरान का यूरेनियम का स्टॉक 6 किलो 700 ग्राम से बढ़कर 128 किलो तक महुच गया है एक परमाणो भम बनाने के लिए यूरेनियम का 90 प्रतिशत तक समवर्धन करना जरूरी है और दावा किया जा रहा है कि इरान ने 60 प्रतिशत तक समवर्धन कर लिया है हलाकि 90% तक संवर्धन करने और बम बनाने में उसे कई महीने लग सकते हैं यानि इरान अब परमाणू बम बनाने के बहुत करीब है ऐसे दावे इसरेल और अमेरिका लगातार करते रहें इसरेल ने हमेशा कहा है कि वो इरान को परमाणू बम नहीं बनाने देगा अमेरिका भी इरान के परमाणू कारिक्रम को लेकर इसरेल की हां में हां मिलाता आया है इस वक्द पूरा पश्यमेशिया बहुत बड़े युद्ध के बीच सो लग रहा है इरान से लेकर इसरेल और तुर्की से लेकर सौधिय अरब घाज़ा पट्टी में हो रही बंबारी में पूरे अरब वर्ल को बारूद के डेर पर बैठा दिया है अब पर्मानू पम को लेकर इरान वाले खत्रे ने इसरेल और अमेरिका का डर्वाला मीटर रेड लेबल पर ले आया है इस कांटे पर इतना प्रेशर है कि ये कभी भी वर्ल्ल वार बनकर तूट सकता है क्योंकि इरान कह चुका है कि उसके पास ऐसी मिसाइल है जो लाँच होने के 400 सेकंड के अंदर इसरेल पर जाकर तबाही मचा सकती है इरान अब हाइपरसोनिक मिसाइल तयार कर चुका है उसकी बलेस्टिक मिसाइल को इसरेल आरन डूम से नहीं गिरा सकता और इरान का दावा है कि इसरेल हो या फिर अमेरिका का मिसाइल डिफेंस सेस्टम उसकी मिसाइल के खिलाफ कोई दीवार काम नहीं करेगी इस स्वक्त इरान के परमाणू कारेक्टरम को लेकर जो खबरे हैं उसे लेकर सबसे सीक्रेट परमाणू अट डे पर सबकी नजरे हैं अभी इरान ने 6 स्पॉर्ट पर नियोप्लियर रियक्टर लगाये हुए लेकिन इन में से 2 एहम साइट है पहली जगह है नतान्स और दूसरी जगह है फोड़ू यहां है अंडर्टराउन नियोप्लियर साइट जहां इरान सबसे ज्यादा गुडवत्ता के यूरेनियम सम्मर्धन करता है ज्यादा बहतर क्वालिटी यानि बम बनाने के लिए बहतर यूरेनियम इरान के परवाणू प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस रिपोर्ट के तौर पर सैटलाइट तस्वीरें भी जारी हो चुकी है यह नतान्स नियोप्लियर साइट की 2002 की तस्वीर है 2002 से 2020 तक इस साइट का इरान ने बहुत विस्तार किया है वही फोडो वाले नियोप्लियर साइट की पहली सैटलाइट तस्वीर 2009 में सामने आई थे यहां भी 2002 से 2020 तक इरान ने काफी काम आगे बढ़ाया है दावा किया जाता है कि इरान सबसे अधिक यहीं योरेनियम संवर्थित कर रहा है इरान के पास अभी एटम बम नहीं है यह बाग तो पुखता तोर पर अमेरिका भी मानता है लेकिन इसरेल के पास एटम बम है इससे कोई इंकार नहीं करता दावे के मताबिक आज की तारीख में इसरेल के शांत रेकिस्तान में नेगेव परमाणू रिसर्च सेंटर है जहां ताखतवर हथियार बनाने का काम किया जाता है स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्च इंस्ट्यूट के मताबिक इसरेल के पास करीब 90 परमाणू बम है जो पूरे पश्चिमेशिया को पिखली हूई बेत में तबदील कर सकते हैं घाजा में बंबारी के दोरा इसरेल के मत्री परमाणू बम इस्तिमाल करने की भी सला थी जिसे बाद में नेतन्याहो ने खारिश कर दिया लेकिन इसी बयान से हिसाफ हो जाता है कि इसरेल जिस बम को चुपाने की कुशिश कर रहा है वो भी दुनिया के लिए बड़ी तबाही की बजब बन सकता है और बीरान के परमाणू कारेकं को लेकर ये दुश्मनी और खतरनाफ हो जाती है एए इसरेल आएए आओ आएवगा से घर एएस एफ उड़ी सिर्ड़ी आएओर से हुरू से आएए इस्ड़ी आएगार जिए अएग चुपाने की ओरेकं की दामें एएडियू उत भी एएए इसरे एंकर और इस्ड़ी एंधिया है दोनों येक दूसरे को मिटाने की धम्तियां देते हैं इस्राइल को लेकर इगान बहुत आक्रामक रहा है और उसे नक्षे से मिटाने की बात भी करता रहा है यही हाल इस्राइल का है जिसके निताओं ने भी परमानो धम्तियां देनी शुरू कर दी है गाजा में युद्ध के बीच अब वर्ल वार का खत्रा लगातार बना हुआ है जिसमें इस्रेल और इरान दो बड़े कैम्प मन कर उभर सकते हैं वैसे रूस और योक्रेम के युद्ध की वज़े से इरान की ताकत का डंका पूरी दुनिया में पहले ही बच चुका है इरान के ड्रोन पूरी दुनिया में मश्रूर हो चुके हैं और अब उसकी मिसाइल टेक्मिलोजी को भी इरान और इस्रेल अपने लिए बहुत बड़ा खत्रा मानते हैं इरान अब अपनी इसी ताकत को दिखा कर अमेरिका और इस्रेल दोनों को चैलेंज कर रहा है हना कि इस्रेल से पहले उसमें अमेरिका के फौजी अट्डों को अपने टार्गेट पर ले लिया है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस हैं और इनमें कुल 40,000 से ज़ादा अमेरिकी सेनिक तैना थे इसमें कोवेट में 10 सेन अट्डे हैं और यहां अमेरिका के 13,000 से ज़ादा सेनिक हैं बहरीन में अमेरिका ने 12 अट्डे पनाये हैं और यहां उसके 3700 से ज़ादा फौजी तैना थे सौधी अरब में अमेरिका के 10 मिलिटरी बेस हैं यहां 3000 अमेरिकी सेनिक तैना थे ओमान में अमेरिका के 6 अट्डे हैं यहां उसके 600 सेनिक तैना थे सैयोक्त अरब अमिरात में अमेरिका के 3 अट्डे हैं और यहां उसके 5000 सेनिक तैना थे कदर में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी वीस है और यहां 13,000 अमेरिकी सैनिक रखे गए हैं यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत ज्यादा करीब है यही वज़े है कि इरान अब अमेरिका को इस इलाके में बरदाश्ट नहीं करना चाहता क्योंकि उसे लगता है कि अमेरिका इन ही अट्डों से उस पर नजर रखता है और यही से वो कभी भी इरान के नियोक्लियर अट्डों पर हमला कर सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका के जितने भी अट्डे हैं वहाँ उसके बहुत ही खतरना कथियार तैनात रहते हैं यहां अमेरिका का F-16 भी है, F-15 भी है, F-18 भी तैनात है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ पाइटर भी अमेरिका यहां तैनात करता रहता है इसमें इरान के लिए सबसे बड़ा खतरा है कतर का अल-उदैद एयर बेस जो पूरे पश्ची मेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है यहां अमेरिका के अलावा प्रेटन के रोयल एयर फोर्स भी तैनात है दूनों देशों के यहां करीब डेड़ सो फाइटर जेट और बाकी विमान और भून तैनात रहते हैं यहीं से अमेरिका पूरे पश्ची मेशिया पर नज़र रखता है यही वज़े है कि इरान ने अब अमेरिका को वानिंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका इरान की धंकियों को हलके में नहीं ले सकता इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा अक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का थास दबदबा रहता है अमेरिका के नौ सेना यहां तैनात रहती है लेकिन इरान पर नजरे रखना और किसी भी वक्त युद्ध के लिए तैयार रहना उसके लिए जरूरी होके है